नमस्ते viewers, welcome to my channel. अभी तो रथ यात्रा चल रहा है। भगवान जगन्नाथ जी अपनी मासी माँ यानी कि श्री गुंडीचा मंदिर में हैं। चलिए हम बनाते हैं moong dal khicdi। इसे आप भगवान जी के पास भोग भी चढ़ा सकते हैं, क्योंकि इसे हम बिना प्याज और लहसुन के बना रहे हैं। आप इसे प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसे मैं बहुत ही सिंपल और यूनिक तरीके से बना रही हूँ। खिचड़ी के लिए आप जितना मूंग दाल लेंगे, इसका डबल चावल लेंगे। मैंने यहाँ पे दो कप मूंग दाल ले ली है। एक कप में ढाई सौ ग्राम के करीब मूंग दाल रहता है। इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे। अभी दाल को अच्छी तरह से धो के रखेंगे। हम दो कप मूंग दाल लिए थे, अभी हम चार कप चावल डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से धो के रखेंगे। यहाँ पे मैंने बहुत ही स्मॉल साइज़ का बासमती चावल ली है। आप चाहें तो लॉन्ग ग्रेन बासमती चावल ले सकते हैं। अभी कढ़ाई में हाफ कप देसी घी डाल देंगे। घी गर्म होने के बाद दो तेज़पत्ता डाल देंगे और एक टीस्पून जीरा डाल देंगे। अभी हम चावल को डाल देंगे और पाँच से सात मिनट तक हाई फ्लेम पे इसे भूनेंगे। चावल अच्छी तरह से भूनने के बाद इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा। जितना भी मॉइस्चर है वो सब चला जाएगा। इस स्टेज में आपने दाल को डाल देंगे। अभी चावल पूरी तरह से भून चुका है, इसमें हम दाल को डाल देंगे और चावल के साथ तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। आप छिलके वाले मूंग दाल भी यूज कर सकते हैं, इससे भी खिचड़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। मसालों में हम लेंगे चार बड़ी इलायची, छः छोटी इलायची, नौ से दस लौंग, एक टीस्पून काली मिर्च, डेढ़ इंच दालचीनी और एक इंच से भी ज़्यादा अदरक। इन मसालों को दरदरा कूट के रख लेंगे। अभी हम छः से सात कप पानी डालेंगे। हमने यहाँ पे चार कप चावल लिए थे, इसलिए इसका डेढ़ गुना पानी डालेंगे।
अगर आप लॉन्ग ग्रेन बासमती चावल यूज़ कर रहे हैं तो इसमें पानी की मात्रा डबल कर दीजिए। अभी फ्लेम को हाई कर दीजिए और इसे उबलने दीजिए। इसमें डालिए एक टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून नमक। अभी इसमें डालेंगे एक कटोरी भर के चीनी। चीनी की क्वांटिटी लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम होगी। देखिए, मैंने यहाँ पे अदरक को अच्छी तरह से कूट लिया है। इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। बाकी मसालों को हम इसी तरह दरदरा कूट के खिचड़ी में डाल देंगे। लास्टली हम डालेंगे एक ग्रेटेड नारियल। इन सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इसे लो मीडियम फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक पकने दीजिए। आप चाहें तो इसे कवर करके पका सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल सकते हैं। अभी खिचड़ी पूरी तरह से बनकर तैयार है। है ना एक यूनिक स्टाइल के बनी moong dal khicdi. ये खिचड़ी एकदम खिली खिली बनती है। आप इसे किसी भी त्यौहार, पूजा, व्रत आदि के दिन में करके खा सकते हैं।
इस क्वांटिटी में छः से सात लोग आराम से खिचड़ी को खा सकते हैं। तो फिर जाइए आप भगवान जी के पास इसे भोग लगाइए और एंजॉय कीजिए।
मूंग दाल की टेस्टी और हेल्दी खिचड़ी बनकर पूरी तरह से तैयार है। आप इसे बनाइए, खाइए और अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट्स में बताइए कैसा लगा।